दोस्तों, अगर आपके घर smart meter लगा हुआ है और आपका लाइन कट जाता है तो आप कैसे जानेंगे कि आपका घर का लाइन क्यों कटा है? आपके घर पे जो पोल से वायर आ रहा है उसमें कोई खराबी है, पोल से आपका लाइन ख़राब है, या फिर आपके smart meter में बैलेंस नहीं होने की वजह से लाइन कट गया है, या फिर आपके घर का MCB ट्रिप कर गया है, या फिर fuse उड़ गया है, क्या वजह है, किस वजह से आपका घर लाइन कटा है, ये आप कैसे पता करेंगे, इसी के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, smart meter में भी जनरल meter की तरह ही बहुत सारे रीडिंग के पैरामीटर शो होते हैं, लेकिन जनरल meter के कंपैरिजन में कुछ एक्स्ट्रा पैरामीटर भी हैं जो smart meter में शो करते हैं, जो smart meter के एक्स्ट्रा फीचर्स को बताते हैं। कुछ पैरामीटर्स हैं जो जनरल meter में जिसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन smart meter में उसकी ज़रूरत है। तो वो सारी चीज़ें smart meter में आपको शो होती है, जैसे कि उसमें आपका नेटवर्क है कि नहीं, आपके meter में नेटवर्क से वो आपका meter कनेक्टेड है कि नहीं, सिग्नल स्ट्रेंथ कितना है, आपका meter से पावर कनेक्टेड है कि नहीं। तो इस तरह की बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो जनरल meter में हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन smart meter में इसकी ज़रूरत होती है। तो वो सारे पैरामीटर आपको smart meter में भी दिखाए जाते हैं। दोस्तों, अगर आप smart meter के डिस्प्ले पैरामीटर्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। दोस्तों, अब हम आते हैं आज के अपने एक्चुअल टॉपिक पे कि आप कैसे जानेंगे कि आपके घर में लाइन क्यों कटा हुआ है, पोल से कटा हुआ है या फिर meter से कटा हुआ है या फिर आपका MCB ट्रिप किया हुआ है। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने meter को देखना है। अगर आपके meter में power supply आ रहा है, आपके meter का डिस्प्ले ग्लो कर रहा है, या फिर आपके meter में एक एलईडी भी रहता है जहाँ पे फेज लिखा हुआ रहता है, अगर वो एलईडी जल रहा है, इसका मतलब आपके meter में पोल से सप्लाई चालू है, पोल से कोई भी खराबी नहीं है, आपके meter में पोल से लाइन आ रहा है। अगर आपके meter में लाइन ही नहीं आ रहा है, आपके meter का डिस्प्ले ऑन नहीं है, तो आप समझिए कि आपका जो पोल से लाइन आ रहा है वहीं से कुछ खराबी है, पोल से ही कुछ खराबी है। तो ऐसे में आपको बिजली ऑफिस में कंप्लेन करके टेक्नीशियन बुलाना पड़ेगा, वो आपका पोल से लाइन ठीक कर देगा और आपका लाइन चालू हो जाएगा। लेकिन अगर आपका meter में सप्लाई चालू है, आपका meter का लाइट ग्लो कर रहा है, उसमें फेज का जो एलईडी बल्ब है वो भी जल रहा है, तो आपको meter का डिस्प्ले में देखना होगा, उसमें एक इस तरह का ब्रेकर का सिम्बॉल आता है। दोस्तों, ये ब्रेकर का सिम्बॉल दो पोजीशन में रहता है, या तो Open रहता है या फिर Close रहता है। अगर ये ब्रेकर आपका Open है, इस तरह का अगर Open का सिम्बॉल है, तो आप समझिए कि आपका meter तक लाइट आ रहा है और meter के बाद आपका लाइन कटा हुआ है, meter से कोई भी सप्लाई चालू नहीं है। हो सकता है कि आपका बैलेंस कम हो गया है, आपका बैलेंस नेगेटिव हो गया है, जिसकी वजह से आपका लाइन meter से डिस्कनेक्ट हो गया है। तो आप ये ब्रेकर देख के आप जान सकते हैं कि आपका लाइन चालू है या बंद है। अगर ये ब्रेकर यहाँ से Close है, इस तरह का सिंबल आपको आ रहा है कि ब्रेकर Close का सिंबल आ रहा है, तो आपका meter से सप्लाई चालू है, meter से कोई भी लाइन डिस्कनेक्ट नहीं है। अगर फिर भी आपके घर में सप्लाई नहीं जा रहा है, meter से Close दिखा रहा है लेकिन आपके घर में सप्लाई नहीं जा रहा है, तो समझ लीजिए कि आपका उसके बाद कोई प्रॉब्लम है, meter के बाद आपका MCB ट्रिप कर गया है, या फिर आपके घर fuse लगा हुआ तो वो fuse जल गया है, fuse उड़ गया है, या फिर आपके वायरिंग में कोई कम कोई प्रॉब्लम है, आपके घर के वायरिंग में कुछ समस्या है, तो ऐसे में आपको कोई टेक्नीशियन बुला के आपके घर का वायरिंग या फिर अपना fuse दिखाना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपके घर में लाइट अगर नहीं आ रही है तो किस जगह से प्रॉब्लम है, कहाँ से समस्या हो रही है। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के नई नई वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।